अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, welcome back to Apna teacher dot com. आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं Arc Elasticity Method, क्योंकि लास्ट दो वीडियोस में हमने Price Elasticity of Demand के दो बहुत इंपॉर्टेंट मेथड को डिस्कस करा था, जिसमें परसेंटेज Elasticity of Demand और टोटल एक्सपेंडिचर मेथड को हमने डिस्कस कर लिया था। आज की वीडियो हमारी Arc Elasticity Method पे है। तो जब हम इस मेथड को डिस्कस करने जा रहे हैं तो हम इस बात को पहले समझते हैं कि भाई इस मेथड की ज़रूरत क्यों है, ये मेथड हम पढ़ क्यों रहे हैं। जब हमारे पास दो ऑलरेडी मेथड हैं तो अब तीसरे मेथड की हमें ज़रूरत क्या पड़ गई। तो हम फ़ौरन रिकैप करते हैं अपने परसेंटेज मेथड को। तो हम परसेंटेज मेथड में बात करते थे किसकी, के change in quantity demand in percentage पे और चेंज इन प्राइस परसेंटेज पे, ठीक है। मगर जब हम इसको फर्दर ड्राइव करते थे चेंज इन क्वांटिटी डिमांड को, तो हम क्या देखते थे कि भाई percentage change in quantity demand, एक तरीके से आपका रिकैप भी हो रहा है, percentage change in quantity demand बराबर किसके होता था, delta Q divided by Q one, that is original price. Recall recall हो रहा होगा आपको, ओरिजिनल प्राइस पे हम बात करते थे कि वो प्राइस जहां से हम चेंज को मेजर कर रहे थे, ठीक है। तो इस मेथड पे एक ड्रॉबैक था। ड्रॉबैक क्या था कि हम जब प्राइस को और क्वांटिटी शेड्यूल यहाँ पर बनाते हैं, जब हम प्राइस को 10 रखते थे और क्वांटिटी 100 थी, प्राइस 15 हुई, क्वांटिटी 50 हो गई, क्वांटिटी कम हो गई, ठीक है। ये बात समझ में आ गई और हम इससे इस फॉर्मूले की मदद से आंसर निकाल लेते थे। अगर मैं इसका उल्टा करता हूँ, क्या कि मैं प्राइस रखता हूँ और क्वांटिटी रख, प्राइस रखता हूँ 15 और यहाँ रखता हूँ 10, इसको करता हूँ 50 और इसको करता हूँ 100। देखिए चेंज जो है सेम आ रहा है, 5 5, यहाँ भी 50 यूनिट्स का 50 यूनिट्स का, आंसर आपका डिफरेंट हो जाएगा। जब आपका आंसर डिफरेंट हो जाएगा, आपका चेंज सेम है, आंसर डिफरेंट हो जाएगा, तो ये एक आपका ड्रॉबैक है। अगर इधर आपकी डिमांड इलास्टिक आ रही है या यूनिटरी इलास्टिक आ रही है, तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली आपकी डिमांड चेंज हो जाएगी, इनइलास्टिक हो जाएगी। आप इसको सॉल्व करके देख लेना, आपका आंसर चेंज आएगा। क्यों? क्योंकि हम बात कर रहे हैं ओरिजिनल प्राइस पे, तो यहाँ पर ओरिजिनल प्राइस आपकी हो जाएगी 10 और यहाँ पर आपकी ओरिजिनल प्राइस हो जाएगी 15। और जब हम बात करते हैं ओरिजिनल क्वांटिटी की, तो यहाँ पर ओरिजिनल क्वांटिटी हो जाएगी 100 और यहाँ पर हो जाएगी ओरिजिनल क्वांटिटी 50। मतलब कि आपके इधर वैल्यूज चेंज हो जाएंगी, तो चेंज हो जाएंगी तो आपका आंसर ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। तो इसीलिए एक मेथड आया Arc Elasticity Method, जो कि बहुत ज़्यादा सिमिलर है इससे, मगर उसमें सिर्फ एक फ़र्क है। वो फ़र्क क्या है उसको देखते हैं। हमारे पास उसका फॉर्मूला होता है Delta Q upon average quantity, इसको हम डिवाइड करते हैं delta P upon average price. तो ये किसके बराबर है, ये किस चीज का मेथड है, Arc Elasticity method. फर्क देख रहे हैं आप, फर्क क्या है इधर, फर्क आपका है, फर्क देख रहे हैं आप, फर्क क्या है, फर्क है आपके पास एवरेज क्वांटिटी का। बहुत इंपॉर्टेंट फर्क है एवरेज क्वांटिटी का। यहां पर ओरिजिनल प्राइस ले रहे थे आप, यहां पर एवरेज क्वांटिटी ले रहे हो। तो अगर मैं इसको चेंज भी कर देता हूं तो आंसर में कोई फर्क नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि एवरेज किस तरह निकालते हैं सबको पता होगा, फिर भी बता देता हूं एवरेज कैसे निकालते हैं। एवरेज क्वांटिटी निकालते हैं हम Q1 plus Q2 divided by two, मतलब कि ये जो चेंज आ रहे हैं इन दोनों को हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे और डिवाइड बाय टू कर देंगे, और एवरेज प्राइस भी सिमिलर इसी तरीके से निकालते हैं। तो आपके पास इसके आंसर्स आ जाएंगे। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट है Arc Elasticity Method को समझने के लिए, ठीक है। तो ये बात हमारी यहाँ पर क्लियर हो गई। अब इस इस फॉर्मूले को हम फर्दर ड्राइव करते हैं और देखते हैं कि इस फॉर्मूले की मदद से हम सवालात कैसे सॉल्व करते हैं। तो देखते हैं कि इस फॉर्मूले को ड्राइव कैसे करते हैं। इस फॉर्मूले को स्टेप बाय स्टेप लेके ड्राइव करने की कोशिश करते हैं। डेल्टा क्यू आपका पता है आपको क्या होता है, वो होता है चेंज, तो उसको बताने की ज़रूरत नहीं है, डिटेल में हम इसको समझ चुके हैं। एवरेज प्राइस मैंने एवरेज क्वांटिटी में आपको बताया कि क्या होता है, Q one plus Q two divide by two, ठीक है। दोनों क्वांटिटी को हम सम करते हैं और डिवाइड कर देते हैं इसको टू से। यहाँ पर आपके पास डिवाइड का साइन है, delta P again and then P one plus P two divided by two, delta Q Q one plus Q two divide by two, multiply करते हैं इसको हम, मल्टीप्लाई वाला फंक्शन लगाते हैं। तो जब मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है, डिनोमिनेटर ऊपर चला जाता है, न्यूमरेटर नीचे आ जाता है। ये आसान सा कॉन्सेप्ट है। और डेल्टा पी इसको इस तरह लिख दिया। फिर ये टू से टू आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, टू से टू कैंसिल आउट हो गया तो आपका फॉर्मूला जो है मजीद सिंप्लीफाई हो गया। मजीद सिंप्लीफाई क्यों कर रहे हैं, ताकि जब आप सवालात को सॉल्व करें तो आपके पास ह्यूज फॉर्मूला ना हो, फॉर्मूला एक आसान सी फॉर्म में हो और आप उसको सॉल्व कर सको। तो जब इसको आप सॉल्व करोगे तो delta Q upon Q one plus Q two multiply by P one plus P two divided by delta P, ठीक है। जो भी दोनों डेल्टा को हम एक जगह लिख देते हैं, delta Q बीच में मल्टीप्लाई की साइन है तो हम आराम से इसको चेंज कर सकते हैं। अगर प्लस माइनस की साइन होती तो फिर हमें एलसीएम वगैरह के कॉन्सेप्ट अप्लाई करने होते। यहाँ पर मल्टीप्लाई है तो आपको पता है मल्टीप्लाई की साइन होती है तो हम इसको इधर लेकर आ सकते हैं आराम से, ठीक है। तो P one upon plus P two divided by Q one plus Q two, ये आपका फॉर्मूला है Arc Elasticity Method के कॉन्सेप्ट को सॉल्व करने का, ठीक है। नजर दौड़ाएं इस फॉर्मूले में, यहाँ पर चेंज आ गया क्वांटिटी का, यहाँ चेंज आ गया प्राइस का, ठीक है, ये क्लियर हो गया। दूसरी बात क्या देख रहे हो आप, जहां क्वांटिटी हो रही है उसके रिस्पेक्ट में क्या आ रहा है, प्राइस आ रहा है। ये देख लीजिएगा, उल्टा है, यहाँ पर क्वांटिटी है तो यहाँ पर क्वांटिटी नहीं है, यहाँ प्राइस है, यहाँ पर प्राइस है तो यहाँ क्वांटिटी है। ये सिंपल सा फॉर्मूला है, इसी शेड्यूल को जल्दी से रखकर सॉल्व करते हैं। प्राइस कितनी थी पहले, दोबारा यहाँ पर लिख देता हूँ, प्राइस एंड क्वांटिटी। प्राइस कितनी थी आपकी पहले, दस and then fifteen, hundred and then fifty. दोबारा ये क्यों कम हो रहा है, ये क्यों बढ़ रहा है, उम्मीद है कि दोबारा से रिकॉल कराने की ज़रूरत नहीं है। लॉ ऑफ डिमांड सबके जहन में होगा, प्रीवियस वीडियो की लिंक्स आपकी डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको देख सकते हो प्रीवियस वीडियो को दोबारा से कि लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है, ठीक है। ये समझ में आ गया। अब इस फॉर्मूले को अप्लाई करते हैं। चेंज क्या है प्राइस का, P two minus P one, P two से पी वन गए तो फाइव है, क्वांटिटी का चेंज कितना है, Q two minus Q one तो फिफ्टी है, ठीक है। पता है आपको एब्सोल्यूट वैल्यू लेते हैं, माइनस साइन को हम इग्नोर कर सकते हैं इलास्टिसिटी में, रेगुलरली हम इसी चीज़ को परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है भाई। ये फॉर्मूला आपको पता, डेल्टा क्यू, डेल्टा क्यू आप निकाल निकाल चुके हो, वो है आपका फिफ्टी। Arc इलास्टिसिटी परफॉर्म कर रहे हो आप, डेल्टा क्यू कैलकुलेट कर चुके हो, डेल्टा क्यू आपके पास फिफ्टी है, डेल्टा पी आपके पास फाइव है, मल्टीप्लाई की साइन है बीच में, P one plus P two, P one आपके पास टेन है, पी टू आपके पास फिफ्टीन है, क्यू वन आपके पास हंड्रेड है और क्यू टू क्या है, फिफ्टी। फिफ्टी से इसको कर दो तो टेन हो गया ये, मल्टीप्लाई बाय टेन और फिफ्टीन ट्वेंटी फाइव एंड one fifty. तो इसको मजीद सिंप्लीफाई करते हैं, टेन मल्टीप्लाई बाय टू फिफ्टी, इसको और आसान तरीके से क्या करते हैं हम, इस जीरो को जीरो से यहाँ से काट देते हैं, तो आपके पास क्या क्या बच गया वैल्यूज, ट्वेंटी फाइव और फिफ्टीन। अगर आप इसको डिवाइड करोगे तो आपके पास आंसर आएगा जीरो पॉइंट एट थ्री थ्री। ये क्या होगी आपकी Arc Elasticity. मैंने आपको बताया था कि जब आंसर आपका in the range of zero to one आएगा तो आपके पास कौन सी डिमांड होगी, वो होगी आपके पास इन इलास्टिक डिमांड, मतलब कि आपकी डिमांड इतनी रिस्पॉन्ड नहीं कर रही with a change in price. इस बात को हम अच्छे से समझ चुके हैं, अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं।
तो ये हमने देखा कि भाई आर्क इलास्टिसिटी हम पढ़ते क्यों हैं, क्यों पढ़ते हैं भाई, क्योंकि कुछ ड्रॉबैक्स हैं परसेंटेज मेथड के। वो क्या थे ड्रॉबैक, वो थे ओरिजिनल प्राइस के ड्रॉबैक थे, क्योंकि हम वहाँ पर ओरिजिनल प्राइस यूज़ कर रहे थे। सेम चेंज भी आ रहा है फिर भी हम सही तरीके से मेजर नहीं कर पा रहे थे, हमारे पास आंसर कुछ डिफरेंस आ रहे थे। तो हमने क्या करा, हमने आर्क इलास्टिसिटी को समझा, उसके फॉर्मूले को ड्राइव करा, आसान वे में समझा, आसान वे में फार्मूला ड्राइव कर लिया यहाँ पर, फिर एक शेड्यूल से सॉल्व कर लिया। अब इस अगर ये चेंज भी आता ना आपका, तो ये आंसर आपका सेम ही आएगा इसमें। तो ये इसका बेनिफिट है Arc Elasticity Method का। एक मेथड हमारा रह गया है, वो है Point Elasticity Method. इंशाल्लाह उसको नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you so much.